आज हम बात करने वाले हैं बलेनों के MID डिस्पले के बारे में MID means multi information display तो देखते हैं कि उसके अंदर क्या क्या information वो provide करता है तो चलिए आएए देखते हैं फ्रेंज जैसे कि आप देख सकते हैं यह बलेनों का MID डिस्पले है इसके अंदर जो first slide है यह शो करती है आपकी average fuel economy और रेंज मतलब आपकी कार कितने किलोमेटर ट्रावल करेगी इस पर मत जाना कि यह 4.9 किलोमेटर पर लीटर क्यों आ रहा है वह आपका यह भी आवरेज आपको आराउंड 17 टू 18 सिटी में मिल जाएगी इस पर मत जाना जो second slide है वह है आपका यह भी आवरेज फ्यूल एकॉनमी की है जैसे ड्राविंग के अकॉर्डिंग बताती है कि आप कैसे ड्राइफ करते हैं आपको पाटन और नेक्स लाइट जो है आपको ड्राविंग टाइम बताती है टोटल आपने कितना ट्राइफ कि जैसे मैंने कर रखा है फॉर एक्जांपल 99 आर्स 59 मिनेट्स और 59 सेकंड्स यह फूर्ट स्लाइड है यह आपको क्लॉक है क्लॉक टाइम बताएगी आपको फिर इस स्लाइड में आपको टॉर्क पावर मीटर दे रखा है जितना आप कार को रेफ करेंगे और देखे जैसे यह बढ़ रहा है और कम हो रहा है अब बात करते हैं मिड डिस्प्ले के सेटिंग्स के बारे में देखिए फॉर्स्ट है डिस्टिंस यूनिट यह अपने अकॉर्डिंगली आप सेट कर सकते हैं आपको किलोमीटर में चाहिए या माइल्स में चाहिए फिर आता है फ्यूल अपनी फ्यूल एकॉनमी भी आप अपने किलोमीटर पर लीटर लीटर पर हंट्रेट किलोमीटर एंपीजी यह तो इंडिया में इतना नहीं है इंडिया में नहीं चलता बाहर के पॉमाट है लांगवेज आप सेट कर सकते हैं इंग्लेश फ्रेंच स्पानिश जर्मन इटा यह अपने इसाब से कर बागी आता है तेंपरियचर एक ट्रेलर देखने के लिए और लॉक सेटिंग्स कर सकते पिर आता है डो लॉक डूर लॉक इसके अंदर जैसे first mode था door lock door lock के अंदर आप सारे doors एक साथ lock कर सकते हैं और इसमें एक option है driver door सिर्फ single door आप lock कर सकते हैं auto lock में हैं आप manually lock करिए या फिर speed के साथ मतलब जैसी 2000 rpm के उपर जाएगी गाड़ी वो automatically lock हो जाएगा auto unlock में हैं जैसी आप ignition off करेंगे doors सारे unlock हो जाएगे या फिर manually आपको करना है तो manually भी कर सकते हैं alarm में है on रखना है on रखना है off करना है आपकी मरजी है पिर आता lights lights दो है foot light और lane change foot light होती है जो accelerator और brakes के पास जो lights आती है इसमें आपके उपर depend करता है आपको रात को जलानी है तो आप अपने headlights के साथ क्या जो भी lights जल दी है उनके साथ synchro कर सकते हैं तो जैसी आप headlights on करेंगे रात को तो automatic जल पड़ेगी या फिर door synchro कर सकते है door synchro में होता है कि आप जैसे ही door open करेंगे तो वो lights भी जल पड़ेंगे अब next पर आते हैं lane change lane change basically इतना इंडिया में नहीं है because हम लोग indicator ही दे देते है lane change के लिए lane change के लिए जो indicator का liver है उसको हलका सा नीचे करेंगे जैसे ये है दो second के लिए वो light जलेगी और बंद हो जाएगी मैं एक और example देता हूँ जैसे मैंने हलका से किया राइड चली बंद हो गए ये lane change का feature है इसको आप on रखिया आफ करिया ये आपकी मरजी है guide me lamps to car to home to car में ये है कि अगर आप रात को means कई अंधेरे वाली जगा पे हैं और आपको गाड़ी नहीं मिल रही तो आप इसको on कर सकते हैं लेकिन इसके लिए आपको guide के headlamps auto mode पर रखने पड़ेंगे which means कि आप जब भी means इसमे time जैसे आप देख सकते हैं 10 second, 15 second, 20, 25 second मतलब आप जैसे ही guide का unlock button दबाएंगे इसमें इसके headlamps on हो जाएंगे जिससे आपको गाड़ी easily मिल जाएंगे और to home का मतलब है जैसे आप घर पर जाते हैं रात को late हो जाते हैं अंदेला होता है, कुछ होता है तो आप इसमें जैसे ही आप lock का बटन दबाएंगे तो गाड़ी इसके headlamps on हो जाएंगे anti-thift anti-thift आप guys हमेशा on रखिए और मैं तो यही कहता हूँ कि यह हमेशा highest sensitivity level पर होने चाहिए यह देखिए मैंने भी इसको high देखिए इसका sensitivity level इसको 15 कर रखा है सबसे highest पर विकेस guys आजकल किसी का कुछ पता नहीं चोरियां बहुत हो रही है इंडिया में देखिए यह भी मैंने 15 पर ही कर रखा है shock sensors आप on रखिए हमेशा और mode selector tool, mode D, mode A इसका कुछ इतना use नहीं है आप हमेशा mode D पर रखिए display items display items में आपको car का color जो display में car आती है उसका color कैसा चाहिए यह आप पर है यह for example मैंने red पर रखा है अभी में change करके इसको orange कर देता हूँ और जो क्या calendar display चाहिए कि नहीं चाहिए calendar form कैसा होना चाहिए वह आप पर depend करता है fuel economy history यह सब और यह आता है default setting में अब जैसी इस पर click करेंगे वह जितना भी आपने changes करें वह default में चला जाएगा अब मतलब default setting में convert हो जाएगा जो पहले था वह as it is convert हो जाएगा so guys आज के लिए बस इतना ही यह था बलेनों का MID display